नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Army को लंबे समय से हेलीकॉप्टर की ज़रूरत है तो इसीलिए अब Army डिफेंस मिनिस्ट्री से स्पेशल छूट चाहती है ताकि वह Helicopter Deal को जल्द से जल्द कर सके। और आज हम इसी के ऊपर ही बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने रशिया के साथ में के ए दो सौ छब्बीस टी यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की डील की थी, लेकिन इसे पाँच साल बीत चुके हैं और अभी तक इसके ऊपर कोई भी फैसला नहीं लिया गया है। और साथ ही Army की चीता और चेतक हेलीकॉप्टर की फ्लीट एंड पे आ रही है, यानी कि दोस्तों ये रिटायर होने वाले हैं। तो ऐसे में अब Army डिफेंस मिनिस्ट्री की अप्रोच कर रही है ताकि उसे स्पेशल छूट मिल सके और वो डील को आगे बढ़ा सके। और पिचहत्तर प्रतिशत तक Army के चीता और चेतक हेलीकॉप्टर 30 साल पुराने हैं और कुछ एक ऐसे भी हैं जो 50 साल पुराने हो चुके हैं। और इससे हमारी ऑपरेशनल कैपेबिलिटी भी कहीं ना कहीं प्रभावित होती है। और दोस्तों 2023 से इनकी टेक्निकल लाइफ खत्म होनी शुरू हो जाएगी। रशिया के साथ हमने वन बिलियन डॉलर के अंदर हेलीकॉप्टर की डील की थी, जिसमें से 60 हेलीकॉप्टर हमें डायरेक्टली इंपोर्ट करने थे और 140 को हमें इंडिया के अंदर ही बनाना था और ये Helicopter Army और इंडियन एयरफोर्स दोनों को दिए जाने थे। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम इसके अंदर क्या आई थी कि जो आरएफपी जारी की थी डिफेंस मिनिस्ट्री ने India-Russia Helicopter लिमिटेड को, जो कि दोस्तों दोनों देशों के बीच में एक जॉइंट वेंचर के तहत बनाया गया था, और इसके अंदर डिफेंस मिनिस्ट्री 70 परसेंट लोकलाइजेशन चाहती थी, जबकि जॉइंट वेंचर ने जो कोट किया था वो 62.4 परसेंट था। और इसी वजह से दोस्तों काम रुक गया। और साथ ही जॉइंट वेंचर के तहत यह भी बताया गया कि अगर हम इसे 70 प्रतिशत तक लेके जाते हैं तो दो तीन साल और खराब हो जाएँगे, और दोस्तों उसी वजह से काम रुक गया। लेकिन अब Army चाहती है कि अपने हेलीकॉप्टर को रिप्लेस करने के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री 62.4 परसेंट पर ही मान जाए और इन हेलीकॉप्टर का निर्माण इंडिया के अंदर ही शुरू हो जाए। और ऑफिशियल्स ने यह भी कहा है कि इंडिया के जो लोकली बने हेलीकॉप्टर है, जैसे कि एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, इनके अंदर भी बहुत सी चीजें इंपोर्ट हो चुकी हैं। तो ऐसे में जो चीज हम डायरेक्टली इंपोर्ट कर रहे हैं और असेंबल कर रहे हैं उसके अंदर 70 प्रतिशत इंडिजनाइजेशन कैसे हो सकता है। और दोस्तों मार्च 2020 के अंदर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की जो एक रिपोर्ट आई थी उसके हिसाब से एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के अंदर वैल्यू के हिसाब से 46 परसेंट, एल सी ए के अंदर 40 परसेंट और सुखोई 30 एम के के अंदर भी 40 परसेंट इंपोर्टेड कंटेंट लगा है। और इस इश्यू को लेकर हमारे Army chief general Manoj Naravane भी डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी से मिल चुके हैं। और अभी Army के पास टोटल एक सौ पचासी चीता और चेतक हेलीकॉप्टर है, जिनमें से 20 हेलीकॉप्टर एच ए एल के पास ओवरहॉल के लिए हर मौके पे खड़े रहते हैं। और दोस्तों अभी हमें तकरीबन 400 हेलीकॉप्टर चाहिए और बाकी बची हुई रिक्वायरमेंट इंडिजिनियसली डेवलप किए गए लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर से भी पूरी की जा सकती है। और इसके अलावा दोस्तों अगर आज हेलीकॉप्टर का ऑर्डर दिया जाता है तो पहला हेलीकॉप्टर 36 महीनों के बाद यानी कि 3 साल के बाद मिलेगा और टोटल ऑर्डर कंप्लीट होने में आठ साल लग जाएँगे। और जहाँ तक हेलीकॉप्टर की बात है तो ये फ्रेंच इंजन से पावर लेता है और साथ ही दोस्तों इसके अंदर 74 परसेंट रशियन कंटेंट है 26 परसेंट यूरोपियन कंटेंट है। तो ऐसे में दोस्तों 70 प्रतिशत लोकलाइजेशन करना इन 160 हेलीकॉप्टर के अंदर पॉसिबल नहीं लगता। और इसके अलावा दोस्तों डेफ एक्सपो 2020 जो कि लखनऊ में इसी साल हुई थी, उसके अंदर बताया गया था कि लोकलाइजेशन का प्लान क्या होगा कि ये चार फेजेस के अंदर होगा। पहले 35 हेलीकॉप्टर के अंदर 3.3 परसेंट इंडिजनाइजेशन किया जाएगा, उसके बाद दोस्तों 25 हेलीकॉप्टर के अंदर ये 15 परसेंट तक जाएगा, फिर 30 हेलीकॉप्टर के अंदर ये 35 परसेंट तक, और उसके बाद दोस्तों हम चौथे फ़ेज़ के अंदर जो 50 हेलीकॉप्टर के लिए 62.4 परसेंट पर पहुंचेंगे, यानी कि दोस्तों स्टेप वाइज काम होगा। लेकिन दोस्तों इसके लिए एचएएल से भी बात की जानी चाहिए कि इसके अंदर कैसे पॉसिबल है कि सारी रिक्वायरमेंट लोकली पूरी की जा सके, क्योंकि एचएएल हेलीकॉप्टर इंडिया के अंदर ही बना चुकी है, तो उससे दोस्तों पता है कि किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, और अगर वह कामोव की क्षमताओं वाला हेलीकॉप्टर देती है तो हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए। तो ऐसे में क्या डिसीजन होगा Army का और डिफेंस मिनिस्ट्री का, ये देखना रहेगा। धन्यवाद, जय हिंद।